हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास। आज हम जानेंगे कि अगर आपके भी जीमेल पे कोई पीडीएफ आया है और वो ओपन नहीं हो रहा है तो यहाँ पे हम क्या करें और इसको ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास ये पीडीएफ आया है तो ये ओपन नहीं हो रहा है, तो इसकी क्या-क्या वजह हो सकती है मैं आपको बताता हूँ और कुछ टिप्स बताऊंगा जिससे आप इसे ओपन कर सकते हो। सबसे पहला है आपके फ़ोन में स्टोरेज प्रॉब्लम। शायद वो पीडीएफ ज़्यादा बड़ा हो, इसकी वजह से वो आपके फ़ोन में डाउनलोड होके ओपन नहीं हो रहा है, तो उसे आप चेक करिए कि आपके फ़ोन में स्टोरेज है कि नहीं। फिर दूसरी चीज़, कोई कोई पीडीएफ ऐसे बन जाते हैं कि वो पीडीएफ तो दिखाते हैं पर वो ओपन नहीं होते हैं। तो जहाँ से पीडीएफ आया है या आपने जहाँ से भेजा है, जिसको भेजा है, वो पहले चेक करिए कि पीडीएफ सही से बना है कि नहीं। अगर किसी और ने भेजा है तो उसे बोलिए कि पीडीएफ ओपन नहीं हो रहा है, या आपने भेजा है तो आप चेक करिए कि पीडीएफ ओपन नहीं हो रहा है, कहीं और कहीं पीडीएफ बनाने में कोई दिक्कत तो नहीं आ गई है, तो उसे चेक करिए। फिर अगली चीज़ है, यहाँ पे आप अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर दीजिए और नेट चालू कर लीजिए, यानी कि फ़ोन को आप एक बार बंद करके चालू कर लीजिए और आपका नेट चालू होना चाहिए आपके फ़ोन में। अगर नेट चालू नहीं है तो पीडीएफ डाउनलोड नहीं होगा। फिर एक छोटी सी टिप है, यहाँ पे आप डाउनलोड का ऑप्शन क्लिक कर सकते हैं, वरना यहाँ पे आपको मिलेगा गूगल ड्राइव ये वाला ऑप्शन, तो इस पर टच करिए। यहाँ पे आपको मिलेगी आपकी जीमेल आईडी, यहाँ पे आपको मिलेगा माई ड्राइव, इस पर टच करके माई ड्राइव रहने दीजिएगा, तो इसे कर लीजिएगा और सेव कर दीजिए यहाँ पे नीचे की तरफ। तो हम सेव करते हैं इसको, तो थोड़ा सा वेट करना है आपको। फिर आपको जाना है गूगल ड्राइव में, आपके फ़ोन में गूगल ड्राइव होगा, इसे ओपन करें। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपकी जीमेल आईडी का लोगो होगा, इसे चेक कर लीजिएगा और यहाँ पे तीन डॉट पे टच करिए, सेटिंग पे आइए, यहाँ पे सेटिंग मिलेगा आपको। सेटिंग पे आने के बाद नीचे की तरफ आइए, ये आपका बंद होना चाहिए, ध्यान रखिएगा इस बात का। सेटिंग पे आइए, फिर से तीन डॉट पे टच करिए, फिर से रीसेंट पे जाइए और आपका पीडीएफ यहाँ पे आ चुका होगा। आप इसे यहाँ से ओपन कर सकते हैं। तो मैं इसे ओपन करता हूँ और आप देख पाएंगे कि यहाँ पे हमारा जो पीडीएफ है वो ओपन हो रहा है। इसमें पासवर्ड लगा हुआ है क्योंकि ये एक सिक्योर फाइल है, इसकी वजह से यहाँ पासवर्ड लगा हुआ है। तो बाकी आपका पीडीएफ ओपन हो जाएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।